यतिवर्य कुमार विजय, आज आपको इस वीडियो में आज के दिन का पंचांग और बारह राशि का राशिफल बताऊंगा। राशिफल के बीच में रोज़ाना की तरह मैं यतिवाणी कार्यक्रम में आज एक फिर नए विषय पर बातचीत करूंगा। हालांकि इस विषय पर मैं दो तीन चार वीडियो भी पहले भेज चुका हूं। आज का जो मेरा विषय है वह है स्वप्न, यानी कि हम जो सपना देखते हैं उसका क्या अर्थ होता है या फिर क्या उसका पूर्व में संकेत होता है, इस विषय पर बातचीत करेंगे। सपने लाखों प्रकार के होते हैं, एक साथ सबको बताना संभव नहीं है, इसलिए मैं राशिफल के बीच में जितने सपने बता सकता हूँ उतने सपने पहले मैंने चार पांच वीडियो में बताए हैं। बाकी के जो बचे हुए हैं वह मैं अलग-अलग समय पर वैसे बताता रहूँगा आपको। आज भी मैं स्वप्नों के बारे में आपको जानकारी दूंगा। अगर आपने मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप सबसे पहले इसको सब्सक्राइब करें और उसके बाद में घंटी के बटन को भी दबाएं, तो जैसे ही मैं कोई नया वीडियो पोस्ट करूंगा आपको नोटिफिकेशन मिल जाएगा, आप वो मेरे वीडियो को सबसे पहले देख सकेंगे। बाकी सारी बातें यतिवाणी कार्यक्रम के अंदर मैं आपको डिटेल में करूंगा। इस समय सबसे पहले देखते हैं आज के दिन का पंचांग क्या है। आज दिनांक 26 मई 2019 रविवार का दिन, ज्येष्ठ मास कृष्ण पक्ष की सप्तमी तिथि सुबह आठ बजकर उनपचास मिनट तक रहेगी, फिर अष्टमी तिथि शुरू होगी। धनिष्ठा नक्षत्र दोपहर एक बजकर पंद्रह मिनट तक रहेगा, उसके बाद में शतभिषा नक्षत्र शुरू होगा। चंद्रमा दिन रात कुंभ राशि में गोचर करता रहेगा। पंचक भी दिन रात चलते रहेंगे। आज का राहुकाल शाम पाँच बजकर अड़तीस मिनट से सात बजकर उन्नीस मिनट तक रहेगा। द्विपुष्कर योग सूर्योदय से आठ बजकर उनपचास मिनट तक रहेगा। रवि नामक शुभ योग सूर्योदय से दोपहर एक बजकर पंद्रह मिनट तक रहेगा। आज रविवार को पश्चिम दिशा में दिशाशूल रहता है, इसलिए अगर ज़्यादा ज़रूरी ना हो तो पश्चिम दिशा की यात्रा को टालना ठीक रहेगा। आज कालाष्टमी है और कालाष्टमी के विषय में मैंने एक अलग से वीडियो पोस्ट किया है जिसको आप देख सकते हैं। यह बहुत ही आपके लिए जानकारी बढ़िया है, उपयोगी है। आप उस वीडियो को ज़रूर देखें, लाइक करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर भी करें। अब देखते हैं आज के दिन का बारह राशि वालों का राशिफल कैसा है या उनका दिन आज कैसे बीतने वाला है। सबसे पहले देखते हैं मेष राशि। मेष राशि के लिए आज का दिन अच्छा है। लगातार काम में सफलता और व्यापार में वृद्धि का योग बन रहा है। आज आपके सामने अनेक प्रकार के अच्छे लाभदायक प्रस्ताव आएंगे और आपकी सूझबूझ से आप ज़रूर उनका लाभ भी उठाएंगे। धन योग भी प्रबल बना हुआ है।
अब देखते हैं वृषभ राशि। वृषभ राशि के लिए आज का दिन बहुत पक्ष का तो नहीं है, फिर भी अब उम्मीद बंधेगी कि कुछ अच्छा हो सकता है। अब आप अपने काम करने के तरीके में थोड़ा सा बदले या बदलाव करें, जिससे कुछ आगे बढ़ने के रास्ते आपको मिल जाएंगे। कोई मददगार नहीं होगा आज, काम भी और खर्च भी ज़्यादा होगा, समय में काम में समय और पैसे का खर्च ज़्यादा होगा। अब देखते हैं मिथुन राशि। मिथुन राशि के लिए आज का दिन अच्छा है और सफलता से भरपूर है। आज आगे बढ़ें और अपने का, कार्यों को पूर्ण करने का प्रयास करें। अब आगे समय थोड़ा और सुधार लेकर आ रहा है। इस समय आपकी प्राथमिकता काम को पूरा करने के अलावा धन को बचाने की भी होनी चाहिए। अब देखते हैं कर्क राशि। कर्क राशि के लिए आज का दिन कोई विशेष पक्ष का तो नहीं है और जैसे जैसे समय आगे बढ़ेगा अपने कार्यों में रुकावट या लेट होना शुरू हो सकता है। अब आपको अगले दो दिन हर काम बहुत सावधानी और सतर्क रहकर करना है। नफ़े नुकसान दोनों के जिम्मेदार भी आप ही होंगे। अब देखते हैं सिंह राशि। सिंह राशि के लिए आज का दिन अच्छा रहेगा। वैसे देखें तो आप अभी काफ़ी अच्छे दौर से गुजर रहे हैं। विकास और तरक्की आपके कदम चूम रही है, मगर आपको अपने कार्य के साथ साथ परिवार पर भी ध्यान देने की खास आवश्यकता है और आप भी इसको अब महसूस करेंगे। अब देखते हैं कन्या राशि। कन्या राशि के लिए दिन अच्छा रहेगा। अपने किसी नए काम को करने की प्रेरणा तो मिलेगी, मगर आज संसाधन की कमी आपके काम में आड़े आ सकती है और अभी आपको नया काम दो दिन तक शुरू नहीं करना चाहिए। कुछ गुप्त शत्रु आपको हानि पहुंचाने की कोशिश कर सकते हैं। अब देखते हैं तुला राशि। तुला राशि के लिए आज का दिन अच्छा है, लेकिन यहाँ यह ध्यान रखना पड़ेगा कि किसी काम में जोश में होश न खोए और जो करे समझदारी से करे, वरना आज के किसी एक गलती का किसी एक गलती का असर बहुत लंबे समय तक आपको भुगतना पड़ सकता है। आप सलाह लेकर काम करें तो अच्छा रहेगा। अब देखते हैं वृश्चिक राशि। वृश्चिक राशि के लिए आज का दिन शुभ है। आपको ऐसा महसूस होगा भी कि आज आपके काम बन जाएंगे और खुशियां भी मन को तरोताज़ा रखेगी। सफलता और असफलता के दायरे से आज आप बहुत आगे बढ़कर काम को अंजाम देने में भी भरोसा रखेंगे। चल संपत्ति पाने का योग प्रबल बना हुआ है। अब देखते हैं धनु राशि। धनु राशि के लिए दिन अच्छा है, शुभ है। अगर परिवार की दृष्टि से देखें तो कुछ अच्छा होने के संकेत मिल रहे हैं। अगर देखें तो आपकी पुरानी पारंपरिक पारिवारिक बैर या फिर मतभेद को आप अपने बुद्धि चातुर्य से समाप्त कर देंगे और नए सिरे से सब मिलकर आगे बढ़ेंगे।
अब देखते हैं राशिफल के बीच में यतिवाणी कार्यक्रम। यतिवाणी कार्यक्रम के अंदर मैं आपको हमेशा किसी न किसी नई जानकारी के बारे में देता हूँ और मैं आज जो विषय लेकर आया हूँ वह है सपने, क्योंकि ज़्यादातर सब लोगों को सपने आते हैं और लोग सपने में देखते कुछ है और फिर मेरे को मैसेज करके पूछते भी हैं। तो इस विषय पर मैंने पहले भी चार पांच वीडियो बनाकर पोस्ट किया है और उनमें जो मैंने सपने बताए थे उनसे आगे अब और मैं कुछ नए सपने आपके सामने लेकर आया हूँ, जिनके अर्थ मैं आपको बताऊंगा, उनका क्या पूर्व में इशारा होता है, क्या पूर्व में संकेत होता है, इस विषय में आप जानकारी पाएंगे। तो आप भी कभी इस प्रकार के सपने देखें तो आप अच्छा है, शुभ सपना है या अशुभ सपना है, बुरा है सपना, किस प्रकार का सपना आया, आप खुद इस चीज़ को महसूस करके निर्णय कर सकते हैं। सबसे पहले देखते हैं आज जो मैंने पिछली बार बताए थे उन सपनों से आगे कि दांत टूटते हुए देखना दुख एवं झंझट का सामना हो सकता है। ऐसा अगर सपना देखें तो दुख और झंझट से सामना होगा। अगर आप दरवाज़ा खोलते हुए देखना चाहते हैं, दरवाज़ा देख देखते हैं तो किसी बड़े मित्र से आपकी मित्रता होगी, ऐसा पूर्व में संकेत मिलता है। अगर आप सपने में दलदल यानी कीचड़ जैसी भरी हुई ज़मीन देखते हैं तो आपकी व्यर्थ की चिंता उसमें बढ़ जाएगी, ऐसा संकेत पूर्व में आपको मिला है। सुपारी देखना, सुपारी एक बहुत ही अच्छा शुभ फल, पवित्र फल माना गया है। इसको पूजा में भी काम में लिया जाता है। अगर कोई बीमार आदमी इसको देखता है सुपारी को, तो उनकी बीमारी से, उनको रोग से मुक्ति मिल जाती है। धुआं देखना, धुआं कहीं से भी आ सकता है। धुआं उठता हुआ देखेंगे तो हानि या विवाद हो सकता है। देखते हैं अगला कि रस्सी देखना। रस्सी देखने का मतलब होता है कि आपकी कहीं कोई यात्रा होने वाली है या फिर अति परेशानी का सामना आपको करना पड़ सकता है। रोटी खाना, अगर आप रोटी खाते हुए अपने आप को देखते हैं या किसी को भी देखते हैं तो आपको पदोन्नति मिलेगी और आपका धन भी संचय जो किया हुआ है वह और बढ़ेगा। अगर कहीं से खिड़की में से या किसी छिद्र में से या दरवाजे में से आप अंदर की तरफ रोशनी आते हुए देखते हैं या प्रकाश आते हुए देखते हैं तो आपका किसी बड़े व्यक्ति से, साधु से, संत से, आध्यात्मिक व्यक्ति से परिचय होगा या मुलाकात हो सकती है। रुई, रुई देखना, अगर आप रुई देखते हैं तो इसका मतलब होता है कि आप बीमार हैं तो स्वस्थ हो जाएंगे, अगर स्वस्थ हैं तो आपके निकट भविष्य में कोई बड़ी बीमारी आने का कोई योग नहीं है।
अगर आपने किसी को खेती करते हुए देख लिया या खुद ने अपने आप को खेती करते हुए देखा तो आप लापरवाह प्रकृति के इंसान हैं। अगर ऐसा महसूस मतलब ऐसा आपको संकेत मिला है पूर्व में कि आप लापरवाही किसी काम में ना करें। और दूसरा इसका अर्थ निकलता है कि आपको संतान की प्राप्ति होगी या संतान सुख आपका, आपको मिलेगा। अब देखते हैं भूकंप आते हुए अगर किसी ने देख लिया कि भाई जलजला आया है, भूकंप आया है, मकान गिर रहे हैं, पड़ रहे हैं, लोग इधर से उधर भाग रहे हैं, कर रहे हैं, तो इसका मतलब है कि आपके घर में जो संतान है उसको कष्ट आने वाला है। अगर आप सीढ़ियाँ देखते हैं तो यह आपके लिए सुख संपत्ति बढ़ाने वाली, बढ़ाने वाला सपना है और पूर्व में संकेत भी है। अगर आप पानी भरने वाली सुराही देख लेते हैं तो यह आपके किसी बुरे साथी के संग कोई ना कोई अनहोनी होने के, मतलब आप अपने आप को किसी बुरे लोग के साथ में पाएंगे और दोनों कहीं झंझट में भी फंस सकते हैं। चश्मा लगाना, अगर आपने अपने चेहरे पर चश्मा लगाया हुआ देखा है या किसी और के चेहरे पर चश्मा लगाया हुआ देखा है तो आप की बुद्धिमानी या आपके जो ज्ञान है उसमें कोई बढ़ोतरी होती है। आपके सामने कोई ऐसा रहस्यमय विषय था जिसका भी आपको ज्ञान हो जाएगा। लाठी देखना यानी कि लकड़ी देखना, लकड़ी अलग लाठी अलग, लाठी अलग होती है तो लाठी अगर देखते हैं तो उच्च प्रकार से प्रतिष्ठा में बढ़ोतरी या फिर नाम आपका ऊंचा होता है, इस प्रकार से माना जाएगा। खाई देखना, अगर हम कहीं ऊपर खड़े होकर नीचे की तरफ देखते हैं और नीचे बड़ी खाई दिखाई देती है तो धन एवं प्रसिद्धि प्रसिद्धि मिलती है। यानी कि हम तो ऊपर खड़े हैं और नीचे खाई है तो अपने आप को ऊपर देखना भी धन वृद्धि का कारक सपना माना गया है, इसलिए खाई देखना यह बहुत ही अच्छा माना गया है। ऊंचाई देखना, हम नीचे खड़े होकर अगर ऊंचाई देखेंगे तो समझना घर में कलेश होने वाला है, मित्रों से झगड़ा होने वाला है, कहीं ना कहीं कुछ किसी के साथ में हमारा व्यवहार बिगड़ने वाला है। अगर आप कुत्ता देखते हैं तो उत्तम प्रकार के मित्र आपको मिलेंगे, यह आपके लिए अच्छा है, यह आपके लिए आपके मित्र वफादार रहेंगे। कलम देखना यानी कि हम जो पेन से लिखते हैं या किसी चीज़ से लिखते हैं वह कलम देखते हैं तो किसी बड़े व्यक्ति, महान व्यक्ति से आपका मुलाकात होगा, ऐसा संकेत सपने में मिलता है। अगर किसी को आप टोपी पहनने हुए देखते हैं तो दुख दूर हो जाते हैं और उन्नति के, विकास के, प्रगति के, आगे बढ़ने के रास्ते भी आपको खुल जा, खुल, खुले हुए मिलेंगे। धनुष देखना, तीर कमान में तीर छोड़ने वाला जो धनुष होता है, अगर आप उसको देखते हैं तो आप अगर यात्रा करते हैं तो वह यात्रा आपकी लाभप्रद रहेगी, ऐसा माना जाता है।
कोयला देखना, कोयला देखने का मतलब है कि व्यर्थ में आपका किसी के साथ में झगड़ा हो सकता है। कोयला देखने का मतलब कि कहीं ना कहीं ऐसी बात हो सकती है जिससे आपको कलंक लगे, या फिर आप अपने आप को कीचड़ में फंसा हुआ देखते हैं तो भी आपके लिए कष्ट प्रद समय बीतने वाला है, यह एक संकेत है। अगर आप बैल और गाय आदि देखते हैं तो यह लाभ मिलने वाला एक सपना माना जाता है। और गायों को या बैलों को अगर आप बिल्कुल भूख प्यास से दुर्बल होते हुए देखा है अगर सपने में, यह सपना दुर्बल गायें देखना या बैल देखना शुभ नहीं माना जाता। इससे घर में धन हानि और किसी न किसी प्रकार की हानि की संभावना वाला सपना माना जाता है। आज मैं सपनों के विषय में केवल इतना ही बताऊंगा, बाकी के सपने और बहुत है, लाखों हैं। मैं आपको धीरे धीरे आगे कभी किसी और वीडियो में बताता रहूँगा। यह जो आज सपनों वाली बात आई तो कई सपने मेरे को कई पिछले मैसेजों में कई लोगों ने लिखे कि मैंने ये देखा ये देखा, और आज मैंने सबको संकलित करके आप सबको बता दिया है। तो आशा करता हूँ आपको मेरा वीडियो पसंद आया होगा। अगर पसंद आया तो आप इसको लाइक ज़रूर करें, लाइक करने के बाद में इसको शेयर भी करें। अब देखते हैं बाकी बची हुई जो तीन राशियाँ हैं, मकर, कुंभ और मीन, उनका आज का दिन कैसा बीतेगा। अगली हमारी राशि है मकर राशि। मकर राशि के लिए दिन बहुत शानदार है और उपलब्धियों से भरपूर है। कुछ बातें आपके ऊपर अनावश्यक दबाव बनाने वाली भी बनेगी, मगर आपका धैर्य इन सब के पार पाने में सफल हो जाएगा। आपको काम पर ध्यान देना चाहिए और निजी लाभ के काम को प्राथमिकता से करना चाहिए। अब देखते हैं कुम्भ राशि। कुम्भ राशि के लिए आज का दिन सुबह से ही पक्ष का बना रहने वाला है और आगे बढ़ते समय आप में काफ़ी आत्मविश्वास भी पैदा करेगा। आपको अपने खोए आत्मविश्वास को पुनः प्राप्त करने में सहायक सिद्ध साबित होगा। आज का जो समय है, लेकिन <clears throat> वह आत्मविश्वास में बढ़ोतरी करे यह अच्छी बात है, लेकिन बढ़ोतरी के <clears throat> करने के साथ ही आप किसी काम को जोश में आकर या उत्साहित होकर ज़्यादा बिना सोचे समझे ना कर बैठे, नहीं तो हानि भी हो सकती है। अब देखते हैं आखिर में मीन राशि। मीन राशि के लिए आज का दिन अब थोड़ा सा कठिन होता चला जाएगा। सुबह सवेरे का वक्त थोड़ा चिंताकारक बीतेगा और कुछ पुराने काम परेशानी वाले बन सकते हैं, लेकिन जैसे जैसे समय आगे बढ़ेगा वैसे वैसे शारीरिक थकान या मन में कुछ अशांति जैसा वातावरण आपके मन में रहेगा। यह था आज के दिन का बारह राशि का राशिफल नया और पंचांग आज के दिन का और राशिफल के बीच में आज मैंने यतिवाणी के अंदर सपनों के अर्थ के विषय में जानकारी दी है। और कल फिर मैं नए वीडियो में नए पंचांग और नए राशिफल के साथ किसी नए मुद्दे पर यतिवाणी कार्यक्रम में जानकारी लेकर आऊँगा। तब तक जय जिनेंद्र।